इस प्रोग्राम में हम scanf function का यूज़ करेंगे scanf function किसी भी variable की value को input करने के लिए यूज़ किया जाता है आप सेंटेस्टेस्टी अब इसको अब श्यूज़ करेंगे इन्ट इन्टिजर वैरिएवल यहाँ पे मैंने एक डिले करिया है अब मैं सको अब मैं इसको अब मैं इसको इसको अब एक डिले ना का यूज़ करेंगे, अब वैल्यू हमने input Crawl लिया है, A variable के लिए, अब हम A variable को output करेंगे, output printf से करेंगे, percentage d, a, दोनों में Scanf और printf में फर्क कितना है, आप Scanf में Ampresent का यूज़ करेंगे, scan app के बीज आप कोई text string यूजर नहीं करेंगी इस तरह से प्रोग्राम करांग करते हैं तो अगर आपने scan app के बीज में कोई string यूजर किया होगा वो display नहीं होगा और जो value output में आएगी वो भी कलता आएगी तो इसलिए आपने यहां पे कोई string यूजर नहीं करना है अगर आप message display करना चाते हैं तो printer यूज करें अगर आपoure आपंख अन्य यूजर और आयूजर रêtes बीज 20 values 20 इस तरह से हम value input लेंगे और उसको output करेंगे अगर आप दो numbers को add करना चाहते हैं उनकी values input और उसका result होगा तो आप उसी तरह से result in variable लेंगे और बल्डम एस नंडिक चल में एसी तरह सकती सटीचा झूक्ककर बिए गो अब स्टेटमेंट result is a plus sum is sum result वर्यों इस्टोर है result प्रोगम रन करें एंटर फास्ट 6 इसेकंड 8 हमने यहां पर एंपरसेंट यूज नहीं किया है इसलिए वहां पर रिजल्ट गल्द आ रहा था scan app फ्यूज करते टाइम आप एंपरसेंट का यूज करेंगे विशच करें यूज करेंगे विच्ट दिए करेंगे विच्ट करेंगे विच्ट करेंगे लाएं।